लेकिन बच्चे ने SAINIKSCHOOL तिलैया के लिए क्वालिफाई किया था। जाहिर सी बात है, एक पेरेंट्स ही बच्चे के लिए सबसे बड़ी मोटिवेशन के कारण होते हैं।
हम्म,
बेटा अगर कहिए तो बहुत कुछ अचीव करके जा रहा है यहाँ से, इतनी कम उम्र में।
हम्म।
यहाँ का मतलब नेचर भी ऐसा है और ये एकदम खुली सी भी जगह है। मैं तो यही बोलना चाहूँगा कि जितनी अच्छी कोशिश करोगे उतना ही अच्छा परिणाम मिलेगा।
अच्छा।
तो फिर MILITARY और SAINIK दोनों क्वालिफाई कर गया।
हम्म।
हाँ, फील तो होता है, दूर छोड़ा है बट ये मेहनत कर रहा था और खुद की मर्ज़ी से भी आया है।
राम राम जी, मोक्ष झलको पर थारो बहुत बहुत स्वागत है। और आज मैं पहुंची हूँ TODI GUDHA GORJI के अंदर। और थे भी कुछ दिन पहले एक वीडियो है वो देखे होगो कि भाई अजमेर में पहुंची और अजमेर के अंदर ही मंगलम स्कूल का बच्चा ही वह काफी निक रहा। तो सोचा कि आज भाई मंगलम स्कूल को दौरो है वो करना आपा चला, तो मंगलम स्कूल को मैं दौरो करना ही जब पहुंची ही और बीच में देखा कि भाई कुछ पेरेंट्स ही कि अपना मिला, तो सोचा हूँ आपा बातचीत है वो करा, क्योंकि थैला वगैरह ये लेके जा रहे हैं कि भाई आज ये कहीं आड़े आए हैं, बच्चा लेके जा रहे हैं या बच्चा छोड़ बनाई। के नाम आपको?
शंकर कुशवाहा नाम है।
मेरी मारवाड़ी समझ में आ जाएगी?
हाँ हाँ, आ जाएगी, कोई नहीं।
अच्छा अच्छा, तो शंकर जी आप हो कठे
मैं इनिशियली झारखंड से रामगढ़ डिस्ट्रिक्ट का रहने वाला हूँ और मैं फ़िलहाल जैसे सेना में कार्यरत हूँ और मथुरा में पोस्टेड हूँ।
जी? तो भाई यह तो बहुत अच्छी बात लगी कि थे मथुरा में पोस्टेड हो।
हाँ, नज़दीक ही है जी।
जी। तो मैम ये
ये हमारी वाइफ हैं, ये हमारी लड़की हैं और वो हमारी भांजी हैं।
तो शंकर जी सबसे पहले ये बताओ थे खुद भी फौज में हो, आज अठे कहाँ पहुंचे हो थे?
ये मैं पिछले डेढ़ साल से बच्चे को ही आ, मंगलम में ही जो स्कूल है इसमें छोड़ रखा था और ये पिछले एक डेढ़ साल से तैयारी कर रहा था अपना SAINIK के लिए प्रिपरेशन और MILITARY RMS राष्ट्रीय MILITARYSCHOOL के लिए।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो उसी के रिगार्डिंग हमने बच्चे को यहाँ छोड़ा हुआ था। पिछले साल ज़्यादा वक्त नहीं मिल पाया, लेकिन बच्चे ने आ, SAINIKSCHOOL तिलैया के लिए क्वालिफाई किया था, लेकिन हमने एक चांस और देना चाहा बच्चे को ताकि पूरा समय दें तो RMS के लिए अच्छा से प्रिपेयर हो पाए।
तो शंकर जी सबसे पहले ये बताओ कि थे खुद फौज में हाँ तो बेटा ने फौज के बारे में क्यों सोचो?
जाहिर सी बात है, एक पेरेंट्स ही बच्चे के लिए सबसे बड़ी मोटिवेशन के कारण होते हैं।
हम्म,
अगर मैं फ़ौज में हूँ तो कोई भी पेरेंट्स यही चाहता है कि जहाँ हम हैं वहाँ से हमारा बच्चा और भी आगे बढ़े।
हम्म। तो झारखंड का थे रहने वाला हो, झारखंड हूँ इजा झुंझुनू GUDHA GORJI TODI को तो बहुत ज्यादा मतलब स्पेस है, बहुत जगह निकल जाए।
हाँ, तकरीबन तेरह सौ किलोमीटर का हमारे यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस है।
सफर है। तेरह सौ किलोमीटर हूँ अठे कांटेक्ट कया हुआ थारू?
ये हमारे जैसे यूनिट में हमारे कुछ सहमित्र थे और जिन्होंने अपना बच्चा पहले यहाँ पे छोड़ा था और उनके बच्चों ने अच्छा रिजल्ट दिया, अच्छा सिलेक्शन लिया और तो फिर वहीं जब हमें पता चला, हमारा बच्चा भी उस समय उसी एज कैटेगरी में था, तो हम भी उसी से मोटिवेट हुए कि अगर ऐसी जगह है जहाँ एक अच्छा प्रिपरेशन मिल पाए और बच्चा अगर RMS SAINIK में अगर या एडमिशन के लिए अच्छी तैयारी मिल पाए और अगर एडमिशन लेने में सफलता मिल जाए तो इससे बेहतर क्या हो सकता है।
हम्म, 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 हम्म। तो अठे सबसे पहले कब आया थे?
मैं इसको आ, जुलाई 2022 में यहाँ पे फर्स्ट टाइम बच्चा दिया था।
यानी तकरीबन आपने डेढ़ सालों भी ज्यादा होगा, दो साल अब जुलाई में हो जाएंगे।
हाँ, डेढ़ साल। हाँ, अभी दो साल हो जाएंगे।
अच्छा, तो बेटो तब तो बहुत छोटो, अब कितने साल को हो?
उस समय साढ़े नौ साल का था, अभी जस्ट एलेवन इयर्स कंप्लीट हुए हैं बस।
अच्छा अच्छा अच्छा। तो उठे जब थे छोड़वान आया तब की स्थिति ही और आज के कुछ है, मतलब बेटा थे लेके जा रहे हो जब?
बेटा अगर कहिए तो बहुत कुछ अचीव करके जा रहा है यहाँ से। इतनी कम उम्र में बिना माँ बाप के एक अकेले खुद को सरवाइव करना एक बच्चे, छोटे बच्चे के लिए बहुत मुश्किल होता है।
हम्म। हम्म।
ऐसी जगह पे आके बच्चे का एक बेस आधार बनना, एक RMS जैसे स्कूल में रिटन टेस्ट क्वालिफाई करना, सैनिक में अच्छे मेरिट में आके अच्छे नंबरों से एक मतलब पास करना।
तो नंबर कितना आया, मेरिट कितनी आई, सैनिक में हुआ या MILITARY में हुआ?
MILITARY में तो नंबर्स का पता नहीं चल पाता वो, क्योंकि क्वालिफाई ही बताते हैं नेक्स्ट राउंड के लिए।
हम्म।
तो इंटरव्यू के लिए क्वालिफाई किया हुआ है, इंटरव्यू भी हो चुकी है बच्चे की, इंटरव्यू का रिजल्ट आना बाकी है।
हम्म।
बाकी सैनिक में two sixty, two seventy six marks हैं और ऑल इंडिया रैंक में टू सिक्सटी सिक्स नंबर है इनका।
हम्म।
अब उनमें से
तो आज कहीं लाग रहा है बेटा थे एक बात करना तो भाई SAINIKSCHOOL में बच्चा को दाखिल होने जा रहा है।
अच्छा खुशी महसूस हो रहा है कि जो चीज़ें हमने सोची थी उसमें अब बच्चा खरा उतरा है। उम्मीद है कि इंटरव्यू भी पास करे और अगले राउंड जो मेडिकल है उसमें पहुंचे बच्चा, मेडिकल क्वालिफाई करे और किसी RMS में इसको अच्छा सीट मिले अपना, कम से कम ट्वेल्थ तक, फिर वहाँ अपने अच्छे भविष्य की ओर बच्चा बढ़े।
हम्म।
यही एक गार्जियन की अपेक्षा होती है बच्चे से।
सैनिक में तो इको हो चुके है।
हाँ, सैनिक में अभी मेडिकल राउंड आना बाकी है, काउंसलिंग चल रही है। उसके बाद जो स्कूल में सीट अलॉटमेंट होगी वहाँ मेडिकल के साथ डॉक्यूमेंट्स पुटअप करने होंगे, एडमिशन लेना पड़ेगा।
हम्म। ठीक है।
अभी फ़िलहाल यही प्रोसेस है।
तो भाई साथ में यहाँ पर स्टूडेंट हूँ, बच्चा हूँ और बातचीत करना। नमस्ते, क्या नाम आपको?
नमस्ते। शिवम प्रसाद।
तो शिवम, सबसे पहले तो मैं बताऊँ क्या लग रहा है जा एकदम खुली खुली हवा के अंदर झारखंड से इतनी दूर आया हो?
अच्छा ही लग रहा है।
अच्छा, जब आप पहली बार यहाँ आए थे तब क्या फील कर पा रहे थे और आज क्या लग रहा है आपको?
उस समय तो मुझे ऐसा लग रहा था कि मतलब यहाँ पे रहना मुश्किल है, बाद में दोस्तों के साथ आदत हुई यहाँ पे रहने की।
हम्म, हम्म। फिर आपने कैसे कैसे मतलब यहाँ पे रहना स्टार्ट किया? सर का नेचर कैसा है, खाना पीना, खाने पीने की हम बात करें तो?
मतलब पहले तो मुझे खाना ये सब ज़्यादा ठीक नहीं लग रहा था, बाद में वही खाना खाते रहा तो मुझे लगा कि ये ठीक सा है।
हम्म, हम्म, हम्म।
और पढ़ाई की बात करें तो पढ़ाई में मुझे पहले समझ नहीं आया था कि क्या पढ़ाए थे, बाद में नेक्स्ट ईयर में मुझे और भी ज़्यादा कुछ समझ में आने लगा।
हम्म, हम्म, हम्म। नहीं समझ में आता था तो उस टाइम पे आप क्या करते थे?
पूछता था सर से।
तो सर बताते थे?
हाँ।
हम्म। अगर क्लास में भी नहीं समझ में आया तो एक्स्ट्रा भी कुछ होता था क्या?
हाँ, लाइन वाइज पूछा जाता था कि आपको क्या डाउट है। हाँ।
तो उस टाइम पे डाउट क्लियर करते थे आप?
हाँ।
खाना पीना अच्छा लगा यहाँ का?
हाँ बिल्कुल।
और यहाँ का वातावरण?
यहाँ का वातावरण तो मतलब अच्छा ही है, हवा चलते रहती।
हवा चलती रहती है। तो आपके झारखंड में नहीं चलती क्या हवा?
यहाँ का मतलब नेचर भी ऐसा है और ये एकदम खुली सी भी जगह है।
खुली सी जगह है।
हाँ।
तो खुली सी जगह में मजा आता है या बंद सी जगह में?
खुली हुई।
तो और जो बच्चे देख रहे हैं आपकी तरह वो भी आ, SAINIKSCHOOL में, MILITARYSCHOOL में पढ़ना चाहते हैं और यहाँ पे आना चाहते हैं, तो क्या कुछ बोलना चाहोगे?
मैं तो यही बोलना चाहूँगा कि जितनी अच्छी कोशिश करोगे उतना ही अच्छा परिणाम मिलेगा।
हम्म, तो आपने कोशिश की और आपको प्रेरणा मिलता जा रहा है धीरे धीरे।
हाँ।
तो आपके जो गुरुजन है, सर है, यहाँ पे पढ़ाई करवाते थे, वो कैसे थे? उनको आप क्या कुछ बोलना चाहोगे वीडियो के माध्यम से?
मैं तो उनको यही बोलना चाहूँगा कि उन्होंने मुझे पास करवाए, इसके लिए मैं उनको धन्यवाद कहना चाहूँगा।
पास करवाए या मेहनत करवाई?
मेहनत तो करवाई थी, पर मेहनत करवाई तभी तो क्वालिफाई हुआ हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो वही बेटा की मम्मा और बातचीत करांगा। हाँ जी नमस्ते।
नमस्ते।
तो आज बेटा सिलेक्शन करवा के लेके जा रहे हो, क्वालिफाई कर लियो।
जी।
हम्म, तो क्या लाग रही है माता ने कितनी खुशी हो रही है?
बहुत।
जब छोड़ जब छोड़वान आया हा तो बी टाइम पर क्या सोच रहा कि आपा तो बिल्कुल मिट्टी का टीला हम छोड़ के जा रहे हैं।
हाँ, फर्स्ट में आए तो फर्स्ट में आए तो यही सोचे कि हस्बैंड ने बोला है कि यहाँ पे अच्छी प्रिपरेशन होती है, तैयारी अच्छी होती है, तो छोड़ के तो गए, लेकिन इतनी अच्छी होगी ये सोच के नहीं रखे थे।
उस टाइम पे क्या सोचा था आप? हम्म। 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 ये सोचा नहीं था।
सोचे चार महीना देख लेते हैं फिर सोचेंगे, फिर देखे चार महीने में ही लड़का सैनिक का क्वालिफाई कर गया था, तो इसीलिए फिर एक साल और मौका दिए, तो फिर मिलिट्री और सैनिक दोनों क्वालिफाई कर गया।
हम्म। हम्म, हम्म, अच्छा। हम्म, जो पिताजी हुई बा का भी दिल हुआ पर बा कठे ना कठे स्ट्रोंग मतलब अपना दिल ने डांट ली कि ठीक है बेटो जठे भी सेफ है। एक माता को दिल ज्यादा बहल जाए तो बेटा के लिए कितो दिल बहल तो खाना के लिए उठा सोन उठन के लिए।
हम्म। मैं खुद से आई थी ना इन छोड़ने के लिए लड़के को, तो मैं खुद देखी तो हमें थोड़ा लगा कि हाँ छोड़ने लायक है, मौका दिया जा सकता है।
हम्म। तो खानो पीनो की शौक है को?
वो बताया गया था और फर्स्ट दिन ही हम देखे, खाना यहाँ खा के गए थे तो हमें अच्छा लगा था।
सर वगैरह ही को स्टाफ है बन को नेचर की शौक है?
सभी का अच्छा है, मदद बहुत अच्छा।
सभी को अच्छा है। बेटों कभी शिकायत भी करतो की?
नहीं, कभी नहीं किया है और हमेशा सपोर्ट मिला है, क्योंकि उतने दूर से आते हैं तो एक डर सा होता है, पता नहीं कैसे जाएंगे नहीं जाएंगे, लेकिन यहाँ पे कॉल करे तो पूरा मदद मिलती है।
हम्म, तो हम्म। बेटा कब कब बात हो जाती थारी?
हफ्ते में संडे बाय संडे, और बीच में अगर वैसी प्रॉब्लम हो तो भी बात हो जाती है।
हम्म। अच्छा, तो और जो माता पिता देख रहे हैं बान के कुछ बोलना चाहोगा थे अड़े के बारे में?
हाँ, यहाँ का स्कूल है मंगलम एकेडमी अच्छी है, यहाँ पे एडमिशन करवाना चाहिए, बच्चों को अच्छा तैयारी होता है, बच्चों के अच्छी खान पान होती है, तो इसके लिए सही है।
हम्म। हम्म। नमस्ते बेटा, क्या नाम है आपका?
नमस्ते। स्नेहा कुमारी।
तो आपको कैसा लग रहा है आज भाई के बारे में, कितना प्राउड फील कर पा रहे हो आप?
प्राउड तो बहुत ज़्यादा हो रहा है कि मेरा भाई निकाल लिया है।
अच्छा, आपको ये फील नहीं होता था कि भाई को कहाँ छोड़ के आ गए राजस्थान के अंदर इतनी दूर, तेरह सौ चौदह सौ किलोमीटर?
हाँ, फील तो होता है, दूर छोड़ा है, बट ये मेहनत कर रहा था और ख़ुद की मर्ज़ी से भी आया है कि इसे कुछ करना है इसलिए आया है।
ठीक है।
मैं तो यही बोलना चाहूँगी कि इसने बहुत मेहनत किया तब जाके इसने निकाला है और बिना मेहनत किए या सेक्रीफाइस कुछ किए ये निकाल नहीं पाता।
तो लगातार वीडियो के माध्यम से देखियो है कि भाई बच्चा नहीं जा GUDHA GORJI TODI के अंदर ही बच्चा ने छोड़ियो है SHREE MANGLAM SCHOOL के अंदर। और भाई मैं भी दौरो करना जा रहा और ये आन लाग रहा तो सोचे कि बैग उठा के जा रहा कड़े ही भाई कौन ही की ही अड़े मानो निकल के आए तो हम बातचीत है करी। थारा बच्चा भी इच्छुक ही SAINIK MILITARY के लिए तो थे भी जा श्री मंगलम में विजिट कर सको हो। वीडियो ने शेयर लाइक कमेंट जरूर करियो। राम राम जी।